तो नवस्कार दोस्तों, आज था गांधी जैन्दी, सत्ताग्रे और आहिंग्सा के पार्ट पराने वाले बापु जी का 155th पर्थ अन्वर्सरी अब आप सबने गांधी जी की सची कहानिया सुनके उन्या आज याद तो जरूर किया होगा तो दोस्तों, आज महालाया भी था दूर्गा पूजा यही कुछी दिन पहले तो हमने मनाया था बरे ताम जाम के साथ दूर्गा पूजा देखते ही देखते, फिर से एक बात, मा दूर्गा आकर हमारे देलेच पर खरी है तो हम भाग के से सकते हैं दुर्गा पुजा से तेलिवरेट तो करना है पुजा माने ड्रेस पिना ड्रेस का कोई पुजा नहीं देख सकता पुजा देखने निकले या बारिस आने के वज़े से घर से निकलना ही बंद हुजाए पर सप्तमी अस्तमी और नवमी भाई साप तीन जोड़ी कप्रे तो एड्रोप में खुशना चाहिए मैं तो बड़ा मार्केटिंग करता फिरता हूँ मैं तो मार्केटिंग के चकर में डेली के सरोजनी मार्केट तक जहाक के आया हूँ पिछले महीने ओके तो आज है हम फैंसी वजार गौहाटी में बड़े बड़े शॉपिंग मौस में नहीं पुजा के मार्केटिंग का मजा तो इस भीर भार में है इस सोरोगुल में है इस घुटन में है इस गर्मी के मौसम की पसीने बहाने वाले महनत में है मौच तो फैंसी वजार के दुकानतारों का आपका ध्यान खिचने वाले तरीकों पे है पारगनिंग का मजा और कहा है यही है फैंसी वजार हमारा अपना वजार इस भीर बार में हमने भी एक गोता लगाने का सोचा सोचा नहीं, गोता लगाया सच बताओं तो मुझे कुछ लेना नहीं था बस उम्रांसु से धुरूब भाई आया था उसके सौपिंग में मदद करने निकल गया मुझे भाई सब अच्छा लगता है फैंसी बज़र जाना बस बहाना मिले और चल दिये इस भीर बार को, इस भीर बार को मैसूस करो और कॉमेंट में मैंशन करो लास्ट टाइम इस भीर बार में कब खुशे थे दूर का पुजा को फील करना है तो एक बार फैंसी बज़र का चक्टर लगावा तो मत भूलदा यार आज बस महालाया ही है और आज ही इतना वीर है कुछ दिनों तक यहां आके बस खरे हो जाना देखना लोग धकेल धुकेल के आपको उस पार छोड़के आएंगे यानि बढ़ा पुत्र के पार तो भाई साब मैंने बहुत अच्छी अच्छी कलेक्शन्स देखी है इस बार फैंसी बज़र में बहुत लेडिस और जैंज के लिए फटा फटा आगोर अपना कलेक्शन्स ले जाओ बस साथ में एक वर्गरिनिंग कर सकने वाला एक एक्सपर्ट जरूर लेगा आरा एक्सेल दी चलो मिलते हैं कही ना कही बाबाई